हाय फ्रेंड्स, तो आज घर पर सभी कह रहे थे यार कुछ अच्छा खिला दो, तो फिर क्या, अब इनकी फरमाइश को तो पूरा करना ही है, इसलिए आज बना रहे हैं बहुत ही ज़्यादा फेमस रेसिपी। हाँ वही जो कि आपको इंडिया के हर गली में मिलेगी और जिसके आगे अच्छी खासी लंबी लाइन लगी रहती है। तो आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा famous street food recipe ragda pattice. <laughs> अब इसको दिल्ली मुंबई में तो रगड़ा पैटीज़ बोलते होंगे, लेकिन हमारे यहाँ इसको चाट ही बोलते हैं। तो मैंने लिए हैं ये सफ़ेद मटर, जिनको पाँच से छः घंटे भिगो कर रखना है। और बस इसके बाद लेना है प्रेशर कुकर और उसमें डालेंगे सफ़ेद मटर और पानी और नमक स्वाद के अनुसार। और बस इसके बाद लो टू मीडियम फ्लेम में तीन से चार सीटी आने तक पका लेंगे। और अब जो सबसे पहला काम करना है वो है इमली को भिगो कर रखना। तो मैंने ये इमली ली है और इसको ना एक बार पहले हम ठंडे पानी से धुल ले रहे हैं। इससे क्या होगा, इमली में जो गंदगी होगी वो निकल जाएगी। और इसके बाद अब हम इसमें डालेंगे गर्म पानी और बस इसको साइड में रख देंगे। और बचपन से जुड़ी चाट की स्टोरी तो ये है कि बचपन में हमारे यहाँ कभी चाट बने या ना बने, लेकिन दशहरे के दिन चाट बनना तो कंपलसरी था। और उसमें जो सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट था वो ये कि जब गेस्ट आएंगे और उस समय जब प्लेटिंग होगी तो प्लेटिंग में जब आप टिकिया, दही, चटनी, धनिया ये सब डालते हैं तो बस उस वक्त लगता है कि दुनिया के सबसे बड़े शेफ़ हैं हम। और अब हम बढ़ते हैं रेसिपी की तरफ। तो मैंने लिए हैं ये बॉइल्ड पोटैटोज़ और इनको मैं ये फोर्क की मदद से अच्छी तरह से मैश कर रही हूँ। आप चाहे तो इसको मैशर से मैश कर लीजिए। और बस इसके बाद अब हम इसमें डालेंगे green chilli, ginger, black pepper, salt और साथ ही हम दो ब्रेड लेंगे और उनका जो साइड का पार्ट होता है उसको हटा देंगे। और ये जो ब्रेड का बीच वाला पार्ट है इसके हम छोटे-छोटे टुकड़े कर कर इसमें डाल देंगे। इससे क्या होगा कि मिक्सचर में अच्छी तरह से बाइंडिंग आ जाएगी और हमको इसमें अलग से कोई भी कॉर्नफ्लावर वगैरह मिलाने की ज़रूरत नहीं रहेगी। और बस इसके बाद हम इसको अच्छी तरह से मैश कर लेंगे। और हाँ, बस जब आप आलू पकाइए तब बस इस बात का ध्यान रखिएगा कि आलू बहुत ज़्यादा पके ना रहें, मतलब कि वो एकदम फट ना जाएं। बस आलू ना अच्छी तरह से पक जाने चाहिए और तब आप अगर मिक्सचर रेड बनाएंगे तो फिर वो बहुत ज़्यादा गीला नहीं रहेगा। और अगर आपको मिक्सचर तब भी गीला लगे तो फिर आप इसमें कॉर्नफ्लावर ऐड कर लीजिए, या फिर आप चाहें तो इसमें थोड़ा ब्रेड और ऐड कर सकते हैं। कॉर्नफ्लावर मिलाने से जो टिक्की का टेस्ट होता है ना वो थोड़ा सा कम अच्छा लगता है, इसलिए मैं इसमें ब्रेड मिला रही हूँ। और बस इसके बाद इसको इस तरह से टिक्की का शेप दे देंगे। और अब हम बना लेते हैं चाट में डलने वाली सबसे इम्पोर्टेंट खट्टी मीठी चटनी। तो इसके लिए हमने जैसे इमली को भिगो कर रखा था, पहले उसको हाथों से मैश कर लेंगे। आप चाहें तो इसके सीड्स निकाल कर इसको मिक्सी में भी पीस सकते हैं।
और इसके बाद इसका सारा पल्प निकाल लेंगे इस तरह से छन्नी से छान कर। और बस फिर डालेंगे इसमें जैगरी और black pepper, black salt, fennel seeds और साथ ही डाल देंगे dry ginger powder, red chilli powder और बस इसके बाद इसको पकने के लिए रख देंगे। और जब तक ये पक रही है तब तक हम रेडी कर लेते हैं ग्रीन चटनी। तो इसके लिए हमें चाहिए फ्रेश धनिया और पुदीना के पत्ते, जिंजर गार्लिक, ग्रीन चिली और साथ ही आज मैं इसमें थोड़ा सा दही डाल रही हूँ। आप इसकी जगह बूंदी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि आज मेरे पास फ्रेश धनिया और पुदीना थोड़ा सा कम था, इसलिए मैंने इसमें आज दही ऐड कर दिया है। और बस इसके बाद इसमें थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर, चाट मसाला और नमक डालकर इसको पीस लेंगे। और बस दूसरी तरफ ये रेडी हो चुकी है हमारी इमली की चटनी। तो बस अब गैस का फ्लेम ऑफ कर कर इसको साइड में ठंडा होने के लिए रखेंगे। और अब हम तैयारी कर लेते हैं हमने जो मटर पकाई थी उसमें तड़के की। वैसे आप चाहें तो इसमें तड़के की ज़रूरत नहीं है, मत लगाइए, क्योंकि जो स्ट्रीट साइड में रगड़ा पैटीज़ मिलता है तो जो उसमें रगड़ा होता है उसमें वो तड़का नहीं लगाते हैं। लेकिन एक बार आप तड़का लगाकर ज़रूर ट्राई करिएगा, क्योंकि जब तड़का लगता है तो इससे जो मटर का फ्लेवर होता है ना वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। इसलिए मैं इसमें तड़का लगा रही हूँ। तड़का बहुत ही सिंपल सा लगाना है, बस ऑयल लेंगे और उसमें थोड़ा सा जीरा डालकर उसमें जिंजर, ग्रीन चिली और अनियन डालकर हल्का सा सौटे करेंगे। इसको हल्का सा कच्चा ही रखेंगे और बस कलर के लिए थोड़ा सा टर्मरिक पाउडर और रेड चिली पाउडर डालेंगे और इसको बस हल्का सा सौटे करने के बाद हम इसमें डाल देंगे हमने जो मटर पका कर रखा था उसको। और अगर आपको मटर थोड़ा गाढ़ा लग रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लीजिए। और बस मैं इसको तुरंत ही सर्व करूँगी। और अगर आप इसको थोड़ी बाद में सर्व करना चाहते हैं तो आप इसमें पानी की जो क्वांटिटी है वो थोड़ी सी एक्स्ट्रा रखिएगा, क्योंकि ये धीरे धीरे थिक होता जाता है। और बस इसके बाद ऊपर से थोड़ा सा फ्रेश धनिया डालेंगे और ये रेडी हो गई है हमारी स्ट्रीट स्टाइल रगड़ा। और अब हम पैटीज़ को फ्राई कर लेते हैं। तो इसके लिए एक पैन में मैंने लिया है ऑयल और मैं इनको शैलो फ्राई करने वाली हूँ, तो इसलिए मैंने ऑयल थोड़ा सा कम लिया है। आप चाहें तो ऑयल की क्वांटिटी थोड़ी सी बढ़ा सकते हैं। और इसके बाद हम इसमें बस टिक्की डालेंगे और इनको अलट पलट करके अच्छा क्रिस्पी और गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। और हाँ, ये रेसिपी थोड़ी सी लंबी है लेकिन खाने में बहुत ही ज़्यादा यम्मी है ये रेसिपी। तो आप ना एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और फ्राई होने के बाद ये रेडी हो गई हैं पैटीज़। तो अब हम प्लेटिंग कर लेते हैं। तो पहले हमने जो मटर पका कर रखा था उसको सर्व करेंगे और इसके बाद ऊपर से हमने जो ये पैटीज़ फ्राई करी है उनको रख देते हैं। और बस इसके बाद ऊपर से डालेंगे धनिया, इमली की चटनी, हरी चटनी, अनियन, फ्रेश कोरिएंडर और आप चाहें तो इसमें अनार के दाने, रेड चिली पाउडर, चाट मसाला, जो भी चाहें जैसे भी उस तरह से सर्व करिए। और मैंने इसको ना बहुत ही सिंपल सा रखा है, पता नहीं क्यों पर चाट में मुझे अनार के दाने, सेव, नमकीन ये सब कुछ पसंद नहीं है। मुझे सिंपल सी चाट पसंद है और मैंने इसलिए इसको सिंपल सा ही रखा है। और बस ये रेडी हो गई है रगड़ा पैटीज़, और जिसको हमारे यहाँ चाट बोलते हैं। और फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो please like, subscribe and share. अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए एंजॉय, बाय बाय।